Hello friends, I am Tanisha Gangrade and you are watching TG Agri. Friends, lockdown की वजह से अभी हम पेपर वर्क पर डिस्कस कर रहे हैं, पर आगे हमारी इम्पोर्टेंस हमेशा बोर्ड वर्क ही रहेगा और हम बोर्ड वर्क पर ही डिस्कस करेंगे। आज जो हम टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं वो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम और थ्योरी एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आज का हमारा ये टॉपिक एंटोमोलॉजी और पैथोलॉजी, जो दो बड़े सब्जेक्ट हैं, उसका एक बड़ा टॉपिक कवर करता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा टॉपिक, that is IPM और Integrated Pest Management. अब हम IPM देखते हैं कि IPM क्या होता है। FAO के अकॉर्डिंग IPM एक ऐसी अप्रोच है जिससे हम डिफरेंट स्ट्रेटजीज और प्रैक्टिसेस का यूज़ करके क्रॉप का प्रोडक्शन और प्रोटेक्शन बढ़ाते हैं। इसमें हम पेस्टिसाइड्स का मिनिमम यूज़ करते हैं। अगर हम नॉर्मल डेफिनेशन देखें तो IPM का मतलब होता है कि इंसेक्ट्स या पेस्ट को कंट्रोल करने के लिए जब हम इंसेक्ट कंट्रोल की सारी मेथड एक साथ यूज़ करते हैं तो उसे हम कहते हैं Integrated Pest Management. इसका एग्जाम्पल अभी ये है कि जो इंडिया में लोकस्ट का वाइड एरिया पे अटैक हुआ है तो गवर्नमेंट हर पॉसिबल वेज में इसको कंट्रोल करने की कोशिश कर रही है। हम उसको Mechanical control भी कर रहे हैं, साथ में Chemical control भी करने की कोशिश कर रहे हैं। अब हम इसके आगे IPM में इंडिविजुअली मेथड्स को स्टडी करेंगे कि इसमें इंडिविजुअली कौन-कौन सी मेथड्स आती है। अब हम देखते हैं इसकी मेथड्स। तो सबसे पहले इंसेक्ट कंट्रोल को दो टाइप में बांटा गया है, एक आर्टिफिशियल कंट्रोल और नेचुरल कंट्रोल। आर्टिफिशियल कंट्रोल में आता है cultural control, mechanical practice, physical control, biological control, bacteriological control, legal control, chemical control. Natural control में आता है climatological factor, physical factor, natural enemies, natural disease. अब हम देखते हैं फ्रेंड्स, इस वाले वीडियो में हम कल्चरल प्रैक्टिस और मैकेनिकल प्रैक्टिसेस को स्टडी करेंगे। इसके नेक्स्ट वाले वीडियो पार्ट में हम आर्टिफिशियल कंट्रोल की अदर मेथड्स को डिटेल में स्टडी करेंगे। तो अब हम देखते हैं कि कल्चरल प्रैक्टिस क्या होता है। कल्चरल प्रैक्टिस का मतलब होता है जब हम प्लांट के ग्रोइंग एनवायरनमेंट को हम मॉडिफाई करते हैं ताकि पेस्ट की पॉपुलेशन को हम कंट्रोल में कर सकें, तो उसे हम कहते हैं कल्चरल प्रैक्टिसेस। इसको हम पीएच चेंज करके कर सकते हैं, इरिगेशन प्रैक्टिसेस में मॉडिफिकेशन से कर सकते हैं, सनलाइट में कितनी है, हाई इंटेंसिटी लो इंटेंसिटी, हम मल्चिंग, मल्चिंग का यूज़ करते हैं, नेट का यूज़ करते हैं।
इससे इससे हम इंसेक्ट कंट्रोल को, इंसेक्ट को या पेस्ट को कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं। अब हम देखते हैं कि कल्चरल प्रैक्टिसेस में कौन-कौन सी मेथड्स आती हैं। कल्चरल प्रैक्टिसेस में जैसे आता है सबसे फर्स्ट है हमारा प्लोइंग और कल्टीवेशन ऑफ सॉइल। प्लोइंग क्या मतलब होता है कि हमारी क्रॉप की हार्वेस्टिंग के बाद जब मिट्टी खाली रहती है तब बहुत सारे इंसेक्ट्स वहाँ पे अपने एग्स को ले करते हैं। उस समय क्या होता है, अगर जब वो मिट्टी खाली है, इंसेक्ट्स एग लेकर आ, तो जब हमारी नई क्रॉप आती है तब तक वो इंसेक्ट्स मैच्योर हो जाते हैं, जिससे हमारी नेक्स्ट क्रॉप को जो है डिस्ट्रॉय या नुकसान ज़्यादा ज़्यादा हार्म होता है। तो उससे बचाने के लिए हमें डीप प्लोइंग करना चाहिए, ताकि अगर जो भी इंसेक्ट्स के एग लार्वा हो तो हम उसको डिस्ट्रॉय कर दें। इसका एग्जाम्पल है ग्रास हॉपर, कि अगर ग्रास हॉपर का लार्वा सॉइल में है, डीप प्लोइंग करने से हम उसको डिस्ट्रॉय करते हैं, जिससे हमारी नेक्स्ट क्रॉप ग्रास हॉपर के डिस्ट्रक्शन से बच जाती है। नेक्स्ट है सैनिटेशन और डिस्ट्रक्शन ऑफ क्रॉप रेसिड्यू। इसका मतलब होता है हार्वेस्टिंग करने के बाद जो हमारा क्रॉप रेसिड्यू बचता है उस पर कभी-कभार इंसेक्ट रहते हैं, तो जो हमारी नेक्स्ट क्रॉप है वो उसको डिस्ट्रॉय कर देंगे। नेक्स्ट तो नेक्स्ट क्रॉप को बचाने के लिए हमें क्या करना रहता है, जो हमारा क्रॉप रेसिड्यू है अगर हमने उसे ही डिस्ट्रॉय कर दिया तो हमारी नेक्स्ट क्रॉप डिस्ट्रॉय होने से बच जाती है। वैसे ही कभी-कभार क्या होता है, हमारे खेत के आसपास जो प्लांट लगे रहते हैं वो क्या करते हैं, कभी जो इंसेक्ट्स रहते हैं वो प्लांट को अपना होस्ट बना लेते हैं, तो वो हमारी क्रॉप को भी डिस्ट्रॉय करते हैं, साथ में वो प्लांट्स को भी डिस्ट्रॉय करते हैं। तो इसलिए हमें क्या करते हैं, उस क्रॉप का ही अगर हमने पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय कर दिया तो हमारी नेक्स्ट क्रॉप डिस्ट्रॉय होने से बच जाएगी। तो ये हुआ सैनिटेशन और डिस्ट्रक्शन ऑफ क्रॉप रेसिड्यू। अब हम देखते हैं variation in time of planting and harvesting. कभी-कभी क्या होता है, प्लांटिंग और एग लेइंग का टाइम सेम होता है, जिससे इंसेक्ट अटैक के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो हमें इससे बचने के लिए प्लांटिंग के टाइम को वेरी करना चाहिए और हमें ध्यान देना चाहिए कि हमारे प्लांटिंग का टाइम सही समय पे हो और इन्वायरमेंट की कंडीशन के अकॉर्डिंग हो, जिससे हम इंसेक्ट के अटैक से बच सकते हैं। तो ये अभी हमने देखी तीन मेथड। सबसे पहले ploughing cultivation of soil, sanitation और डिस्ट्रक्शन ऑफ क्रॉप रेसिड्यू, तीसरी वेरिएशन इन टाइमिंग और in time of planting and harvesting. अब हम कल्चरल की नेक्स्ट मेथड देखते हैं। सबसे पहले क्रॉप रोटेशन।
क्रॉप रोटेशन का मतलब होता है एक क्रॉप लगाना, उसके बाद दूसरी क्रॉप लगाना। मतलब अगर हमने एक बार लेग्यूम लगाया है तो दूसरी बार हमको सीरियल लगाना है। इससे क्या होता है कि लेग्यूम में जो इंसेक्ट डोमिनेंट है वो सीरियल की क्रॉप को कोई हार्म नहीं पहुंचाते हैं। ठीक है, अगर हमने क्रॉप रिपीट करी तो वहाँ पे इंसेक्ट डोमिनेंट हो जाता है और हमारी क्रॉप को लॉस होता है। तो ये हुआ क्रॉप रोटेशन। अब हम देखते हैं मिक्स्ड क्रॉपिंग। मिक्स्ड क्रॉपिंग में क्या होता है? मिक्स्ड क्रॉपिंग का मतलब होता है जब हम दो और दो से ज़्यादा क्रॉप एक साथ लगाते हैं तो उसे हम कहते हैं मिक्स्ड क्रॉपिंग। मैं यहाँ ज्वार एंड बाजरा का एग्जाम्पल दे रही हूँ। ज्वार को मैंने इधर ग्रीन से रिप्रेजेंट करा है, बाजरा को मैंने ब्लैक से रिप्रेजेंट करा है। ये हमारे ज्वार है और बीच में हमने बाजरा लगाया है। ठीक है, अब देखिए जैसे कि मिक्स्ड क्रॉपिंग लगाने से क्या होता है, सेम क्रॉप के बीच में क्या होती है, डिस्टेंस बढ़ जाती है। डिस्टेंस बढ़ने से क्या होता है, इंसेक्ट का जो अटैक है वो क्या होता है, कम होता है। तो इससे हम इंसेक्ट के अटैक से बच सकते हैं, या हम बोल सकते हैं कि एक जो बहुत ज़्यादा अगर वो रिप्रोड्यूस करते पेस्ट के, जो बहुत ज़्यादा हम हमारे फील्ड को, जो हमारी क्या क्रॉप है उसको अटैक करते हो, तो उससे हम बच सकते हैं कि अगर हमने दो अलग-अलग क्रॉप लगाई तो उनके होस्ट बदल जाएंगे, होस्ट बदल जाएंगे तो हमको ज़्यादा डिस्ट्रक्शन नहीं होगा। ये हमने देखा अभी मिक्स्ड क्रॉपिंग। अब हम देखते हैं नेक्स्ट है यूज़ ऑफ रेजिस्टेंट वैरायटीज़। ठीक है, रेजिस्टेंट जैसे यहाँ पे क्रॉप है एक अल्फ़ा अल्फ़ा और दूसरा बार्ले। रेजिस्टेंट वैरायटी है अल्फ़ा अल्फ़ा की लद्दाख, बार्ले की है डिक्टू। लद्दाख को पी एफिड से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, डिक्टू को ग्रीन बग से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। यहाँ पे हम रेजिस्टेंट वैरायटीज़ लगाते हैं जो किसी पर्टिकुलर इंसेक्ट के लिए स्पेसिफिक होती है। तो अभी हमने देखी कल्चरल प्रैक्टिसेस की कल्चरल प्रैक्टिस में हमने कैसे एनवायरनमेंट को मॉडिफाई किया है और उसके अलग-अलग मेथड्स जैसे mixed farming, crop rotation, resistant variety. अब हम देखते हैं हमारा second topic, that is mechanical control. Mechanical control क्या होता है? जब हम फिजिकल मीन्स से पेस्ट को मैनेज या कंट्रोल करते हैं तो उसको हम Mechanical Control कहते हैं। फिजिकल मीन्स हमारे वायर्स, फेंस, बैरियर्स या और कुछ भी हो सकता है। ट्रैप्स भी इसका एक एग्जाम्पल हो सकते हैं। अब हम देखते हैं Mechanical Control में क्या-क्या आता है। सबसे पहले है मैकेनिकल मेथड्स। Mechanical मेथड्स में दो मेथड्स आती है, एक हैंड कलेक्शन, दूसरा आता है हैंड नेट्स। हैंड कलेक्शन में क्या करते हैं, जो लार्ज साइज के इमेच्योर और मैच्योर, अ, स्टेज पर इंसेक्ट रहते हैं उसको हम डायरेक्ट हैंड पिकिंग करते हैं।
ठीक है, और हैंड नेट्स में क्या होता है, अभी हम देख रहे हैं, मैंने आपको बताया कि लोकस्ट का Mechanical control हो रहा है, तो लोकस्ट को हैंड नेट से बहुत सारी जगह पकड़ा जा रहा है और हैंड नेट से बहुत सारी जगह उसको कंट्रोल किया जा रहा है। अब हम देखते हैं, ये तो हमने देखा कि हमने कैसे मैकेनिकल मेथड से इंसेक्ट्स को कंट्रोल किया। अब हम देखते हैं मैकेनिकल बैरियर। बैरियर मतलब बैरियर एक ऐसे बैरियर मतलब हम बोल सकते हैं रुकावट, जिससे कि जो भी इंसेक्ट माइग्रेट करते हैं एक जगह से दूसरी जगह, तो उसमें वो रुकावट बनते हैं और वो हमारी फील्ड को ज़्यादा अटैक नहीं कर पाते हैं। देखिए यहाँ पे मैंने अभी आपको बताया था कि हमने हैंड पिकिंग करते हैं इंसेक्ट्स की। यहाँ पे हमने देखा कैसे मिक्स्ड फार्मिंग हो रही है। ठीक है, हमने हैंड नेट्स भी अभी देखा था कि हैंड नेट्स क्या होता है। अब हम मैकेनिकल बैरियर देखते हैं, तो मैकेनिकल बैरियर में सबसे पहले आता है ट्री बेंडिंग। ट्री बेंडिंग का मतलब होता है जब हम ट्री के अराउंड जब हम स्टिकी बैंड्स लगा देते हैं तो क्या होता है, जो भी इंसेक्ट्स ऐसे क्लाइंब करने वाले रहते हैं ट्री के ट्रंक पे, वो उस वहाँ पर चिपक जाते हैं और आगे नहीं बढ़ पाते हैं। इसका बेस्ट एग्जाम्पल है मैंगो मिलीबग। अब इसके अपन देखते हैं फ़ोटो। देखिए ये मैंगो का ट्री है, यहाँ पे क्या हुआ है, हमने क्या करा, एक एडहेसिव और स्टिकी सब्सटेंस यहाँ पर लगा दिया। यहाँ लगाने से क्या होता है कि जो भी मैंगो मिली बग है वो ऊपर नहीं जा पाता है, वो यहीं चिपक जाते हैं और क्या हो जाते हैं, आखिरी में वो यहाँ पर मर जाते हैं, जिससे हमारा पेड़ या हमारी आ, बोल सकते हैं लीव्स और हमारे फ्रूट इंसेक्ट के अटैक से, पेस्ट के अटैक से बच जाते हैं। अब हम देखते हैं मैकेनिकल बैरियर की सेकेंड मेथड फेंसिंग। फेंसिंग का मतलब होता है कि अगर हमने हमारे खेत के आसपास फेंसिंग लगा दी तो हम जो भी इंसेक्ट्स ऐसे मूव करते हैं एक जगह से दूसरी जगह, तो उनके अटैक से बच जाते हैं। तीसरी मेथड है ट्रेंचिंग। ट्रेंचिंग का मतलब होता है, देखिए यहाँ पे मैंने डायग्राम से रिप्रेजेंट करा है, यहाँ पे भी ट्रेंचिंग भी मैंने रिप्रेजेंट करी है और फेंसिंग भी मैंने रिप्रेजेंट करी है। ट्रेंचिंग का मतलब होता है कि जो भी रोड से लगे हुए खेत होते हैं तो रोड और खेत के बीच में हम डीप फरोज बनाते हैं, मतलब डीप फरोज बनाते हैं जितने भी, तो इससे क्या होता है, जो भी इंसेक्ट्स क्रॉल करते हैं, रेंगते हैं, तो वो रोड से फील्ड में नहीं आ पाते। तो इससे भी हम, इससे तो पेस्ट के ऐसे भी अटैक से हम बच सकते हैं। ये हमने देखा कि हमने कैसे बैरियर्स बनाए, कैसी रुकावट पैदा करी। अब हम देखते हैं ट्रैप कि हमने कैसे कैसे जाल बना के अपने इन फील्ड को पेस्ट से कंट्रोल किया। सबसे पहले आता है एडहेसिव ट्रैप। ठीक है, एडहेसिव ट्रैप की हम फोटो देखेंगे। ये देखिए एडहेसिव ट्रैप, इसमें क्या हुआ है कि हमने हमारे जो खेती है, जो हमारा खेत है या जो हमारी फील्ड है, वहाँ पे हमने क्या करा, उसके थोड़ा ऊपर, ठीक है, तो हमने क्या करा, एक एक कागज़ लगा दिया। कागज़ में हमने एडहेसिव स्टिकी सब्सटेंस है, तो जितने भी फ्लाइंग इंसेक्ट हैं वो क्या है, जैसे ही क्रॉप के ऊपर से गुजरेंगे तो वो इसमें आके चिपक जाएंगे और मर जाएंगे। ये मेनली फ्लाइंग इंसेक्ट्स के लिए होता है। ये हमने देखा एडहेसिव ट्रैप कि हमने किस तरह एक स्टिकी सब्सटेंस का जाल बनाया और इंसेक्ट्स को वहाँ पे, इंसेक्ट्स उससे चिपक के मर गए। अब हम देखते हैं होपर डजर्ट्स। होपर डजर्ट्स क्या होता है? होपर डजर्ट्स का मतलब होता है, ये देखिए एक जाल टाइप है, एक जाल जैसा बना हुआ है यहाँ पे कि जब ट्रैक्टर, मैन, एनिमल जब ये प्लोइंग करते हैं तो पीछे ऐसा कुछ जो है ऐसी कुछ जाली टाइप लगा लेते हैं, जैसे कि जब इन, जैसे ही प्लोइंग होगी तो जितने भी इंसेक्ट उसके कांटेक्ट में आएंगे उसमें फंस जाते हैं और मर जाते हैं। तो ये हो गई उसकी, ये होता है होपर डजर्ट्स। अभी हम आगे देखते हैं। और एडहेसिव ट्रैप जैसे मैंने आपको बताया कि प्लांट के ऊपर ऐसे लगा देंगे तो जितने भी फ्लाइंग इंसेक्ट है उससे आके चिपक जाएंगे और मर जाएंगे। इसके बाद हमने देखा होपर डजर्ट्स। होपर डजर्ट्स ऐसे कुछ हमने देखा कि होपर डजर्ट्स क्या होता है, ठीक है। Such type of trap are made for catching insects of a particular group and this may be handled by man, animal or by tractor. अब हम देखते हैं फेरोमोन ट्रैप। फेरोमोन ट्रैप क्या होता है, ठीक है, क्या होता है, सेक्स फेरोमोन्स जो रहते हैं हम लेबोरेटरीज में उसको आर्टिफिशियली बनाते हैं। आर्टिफिशियली बनाने के बाद क्या करते हैं, हम उसको एक जगह लगा देते हैं। जैसे ये देखिए यहाँ सेक्स फेरोमोन्स है, ये हमारा फील्ड है, ठीक है, ये हमारा फील्ड है, ये हमारी फील्ड है। हमने फील्ड में ऐसे सेक्स फेरोमोन्स अलग-अलग जगह लगाए। इससे क्या होता है कि जो भी इंसेक्ट्स आसपास रहते हैं वो इस सेक्स फेरोमोन्स की स्मेल से क्या होते हैं, अट्रैक्ट होते हैं। अट्रैक्ट होने के बाद यहाँ पे क्या है, हमारे पास पेस्टिसाइड्स है। यहाँ पे नीचे बैग में हमारे पास क्या है, पेस्टिसाइड्स हैं। तो जैसे ही वो इस फेरोमोन से अट्रैक्ट हुए वो पेस्टिसाइड्स में जाके क्या हो जाते हैं, मर जाते हैं। जिससे हमें दो चीज़ के फ़ायदे होते हैं। पहला फ़ायदा तो ये कि जो इंसेक्ट अट्रैक्ट हुए, देखिए पहला तो ये कि जो इंसेक्ट अट्रैक्ट हुए वो मर जाएंगे। दूसरा मेनली मेल ही अट्रैक्ट होंगे सेक्स फेरोमोन से। दूसरा ये होता है कि फीमेल जो एग को, उसमें क्या होती है, उसमें फर्टिलिटी क्या होती है, कम होती है, तो एग या जो इंसेक्ट है उसकी पॉपुलेशन भी बढ़ नहीं पाती है।
तो अभी हमने देखा कि फेरोमोन ट्रैप कैसे काम करता है। आज हमने इंसेक्ट्स कंट्रोल की दो मेथड देखी, एक कल्चरल और दूसरी मैकेनिकल। इन दोनों के भी हमने अलग-अलग मेथड्स देखी, जैसे crop rotation, mixed farming, mechanical mechanical methods में हमने pheromone trap, hand net, hand collection देखा। इसके नेक्स्ट वाले वीडियो पार्ट में हम बायोलॉजिकल, बैक्टीरियोलॉजिकल और अदर मेथड्स को देखेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.